studyiq ias, अब तैयारी हुई affordable।
Hello everyone, welcome to studyiq। मेरा नाम है चंदन शर्मा और इस पर्टिकुलर लेक्चर में मैं आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, ये सीरीज Current Affairs के ऊपर है और जैसा कि आप जानते हैं कि यूपीएससी प्रिपेयर अगर आपने करना है और प्रीलिम्स जो कि यूपीएससी का आयरन गेट माना जाता है, अगर इसको तोड़कर आगे बढ़ के मेंस को अटेम्प्ट करना है तो वहां आपको Current Affairs की नॉलेज आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाती है। और यहाँ पर हम art and culture से रिलेटेड Current Affairs को डिस्कस करते हैं because art and culture वो ऐसा कंपोनेंट है जो बहुत से स्टूडेंट्स की दुखती रग है। ये कंपोनेंट वैसे ही थोड़ा सा डिफिकल्ट है, तो इससे रिलेटेड स्टैटिक चीज़ें भी कई बार हम सॉल्व नहीं कर पाते और इसमें अगर Current Affairs का हम तड़का लगा दें या फिर छौंक लगा दें तो उसमें क्या होता है कि क्वेश्चंस और डिफिकल्ट हो जाते हैं। तो आपको अगर आपने मॉक टेस्ट भी दिए हैं तो आप ये रियलाइज कर सकते हैं, या फिर अगर आप एक दो बार यूपीएससी का प्रीलिम्स दे चुके हैं तो you know कि <clears throat> फर्स्ट गो में 30-35 क्वेश्चंस होते हैं जो आप श्योर शॉट कर पाते हो। गिवन द trends, जो आजकल जिस तरह का पेपर बन रहा है उसमें से 20 क्वेश्चंस होते हैं जो टच भी नहीं होते और 45 के करीब क्वेश्चंस होते हैं जिनके ऊपर हमें थोड़ा सा स्मार्ट गेस लगाना पड़ता है, राइट। तो इसमें अगर ये जो 45 क्वेश्चंस और इन 20 क्वेश्चंस में जो मैक्सिमम प्रपोर्शन हम देखें तो वो art and culture के कॉम्पोनेंट की बन सकती है, क्योंकि इसके बारे में ये वैसे ही डोमेन इतना वास्ट है कि sometimes we fail to understand कि ये क्वेश्चन पूछा गया तो पूछा क्यों, कहां से आया, राइट। और अगर 45 क्वेश्चंस जो गेस वर्क वाले हैं वहां पर भी अगर करंट की थोड़ी सी हमें नॉलेज हो जाती तो शायद एक क्वेश्चन को हम बेहतर सॉल्व कर पाते, राइट। तो इसी चीज को टारगेट करने के लिए कि इन 20 क्वेश्चंस में से कुछ क्वेश्चन सॉल्व करके आप बाकी कैंडिडेट्स के मुकाबले एक बेटर पोजीशनिंग पर रहें और 45 क्वेश्चंस में जो गेस वर्क करना होता है वो भी आपका इंप्रूव हो, उसी ऑब्जेक्टिव के साथ इस सीरीज को <clears throat> स्टार्ट किया गया है। अब तक हमारे 4 लेक्चर्स हो चुके हैं और अगर आपने वो नहीं देखे तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप एक प्लेलिस्ट को फॉलो कर सकते हैं जहां पर टीम studyiq पिछले 1.5 साल के Current Affairs को कवर कर रही है, राइट। तो वहां पर आपको सब्जेक्ट वाइज ये Current Affairs मिल जाएंगे, ठीक है। We have divided current affairs into subject wise domains, तो उससे उनको कवर करना भी आसान रहता है। So you can watch by clicking on the I button, ठीक है। अब यहां पर ना एक मुद्दा आपके साथ डिस्कस करना है, ये बुद्धिज्म से रिलेटेड है, ठीक है। हम सब जानते हैं कि बुद्धिज्म वो कंपोनेंट या वो टॉपिक है यूपीएससी का जो एंशिएंट इंडिया और कल्चर में दोनों में हम पढ़ते हैं और हार्डली ऐसा कोई साल है जहां पर इससे रिलेटेड क्वेश्चन ना आया हो, ठीक है। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन को देखो, and I am very sure कि आपको क्योंकि पता है कि बुद्धिज्म से क्वेश्चंस आ जाते हैं तो आप इनको अच्छे से मेहनत करके करते भी होंगे इस चैप्टर को कवर। लेकिन ये क्वेश्चन देखो, क्या ये क्वेश्चन आपसे सॉल्व हो रहा है? बुद्धिज्म में हम सिद्धार्थ गौतम के बर्थ, एट फोल्ड जो पाथ है, ठीक है, धम्मा की फिलोसफी, राइट, एंड <clears throat> जो भी बुद्धिज्म में कोर फिलोसफी प्रिंसिपल्स रहते हैं उनको अच्छे से पढ़ते हैं। बोधिसत्वास का कॉन्सेप्ट हो गया, उसको अच्छे से रिवाइज करते हैं, राइट। और इंडिया में या वर्ल्ड में कुछ डिफरेंट टाइप्स ऑफ बुद्धिज्म जो हमें मिल जाते हैं, राइट, थेरावाड़ा एंड एटसेट्रा। तो नवयान भी, राइट। तो वो क्या है कि हमें कुछ नॉलेज देते हैं बुद्धिज्म के बारे में, लेकिन तिब्बतन बुद्धिज्म को हम इतनी डेप्थ में नहीं करते, ठीक है। लेकिन ऐसा क्वेश्चन मान लो आपने टेस्ट सीरीज में देख लिया या फिर यूपीएससी ने ऐसा क्वेश्चन डाल दिया, तो आप में से ज्यादातर लोगों को लगेगा कि हमें बुद्धिज्म को बहुत ज्यादा डेप्थ में करना पड़ेगा, ठीक है। और उसमें क्या होगा कि आप में भी बहुत सारी बुक्स को रेफर करना स्टार्ट कर दो, बुद्धिज्म को बहुत डीप में जाना शुरू कर दो। लेकिन हमें ये बात समझनी है कि अगर हम कल्चर को करंट के साथ लिंक करके थोड़ा सा पढ़ेंगे तो ऐसे क्वेश्चंस टैकल हो सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चंस में तीन स्टेटमेंट्स हैं, तीन स्टेटमेंट्स तिब्बतन बुद्धिज्म से रिलेटेड है। पहली स्टेटमेंट कह रही है कि तिब्बतन बुद्धिज्म के चार मेन स्कूल्स हैं, तो मतलब तिब्बतन बुद्धिज्म के मेन सेक्ट कौन कौन से हैं, ऐसा सवाल पूछा जा सकता है। दलाई लामा कौन से स्कूल को बिलोंग करते हैं ये तो पता होना ही चाहिए, बहुत से लोगों को शायद ऑलरेडी पता भी होगा। दलाई लामा ये अवलोकितेश्वर का रीइंकार्नेशन माने जाते हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए, राइट। ये तो हम स्टार्टिंग में पढ़ते भी हैं। तो मोटा मोटा पॉइंट ये है कि इस क्वेश्चन में हो सकता है तीन में से या तो आपको एक ही स्टेटमेंट के बारे में पता हो या दो, लेकिन आजकल पैटर्न ऐसा बन गया कि आपको सभी स्टेटमेंट्स के बारे में थोड़ी सी क्लैरिटी अगर नहीं है तो उस क्वेश्चन में स्मार्ट गेस करना डिफिकल्ट हो जाता है। तो ये क्वेश्चन करंट अफेयर से रिलेटेड है, इसको हम डिस्कस करेंगे। ऐसा एक और क्वेश्चन तिब्बतन बुद्धिज्म के कॉन्टेक्स्ट में फिर से आपसे पूछा जा सकता है कि बुद्धिज्म तिब्बत में प्रोमिनेंट हुआ अशोक के दौरान, ठीक है, कि जब अशोक का राज चल रहा था उस टाइम पर बुद्धिज्म प्रोमिनेंट हुआ था, राइट। फॉर्मल सिस्टम जो रीइंकार्नेशन का है लामास का वो थर्टींथ सेंचुरी में आया और फिफ्थ ग्रैंड लामा जो गेलुग स्कूल के थे वो उनको टाइटल दलाई लामा का दिया गया। ये बहुत ही एब्सर्ड स्टेटमेंट्स लग सकते हैं जिन्होंने इसके बारे में नहीं पढ़ा, तो इस मुद्दे को कवर करते हैं, ठीक है। सी, ये न्यूज में इसलिए था क्योंकि रिसेंटली दलाई लामा ने यूएस में जन्मे एक मंगोलियन लड़के को टेंथ खालखा जेत्सन दाम्पा डिक्लेयर कर दिया, ठीक है। Khalkha Jetsun Dampa, right, the head of Tibetan Buddhism and Buddhist spiritual head of Mongolia, ठीक है। खालखा जेत्सन दाम्पा ये one of the head of Tibetan Buddhism है, जो चार मेन स्कूल्स हैं उनमें से एक सेक्ट के हेड होते हैं, ठीक है। और मंगोलिया के स्पिरिचुअल हेड माने जाते हैं, मंगोलिया में जो बुद्धिज्म फॉलो करते हैं उनके स्पिरिचुअल हेड माने जाते हैं, ठीक है। तो जनांग सेक्ट जो खालखा मंगोल्स के रहता है, ठीक है, Khalkha Mongols is you know a sub category of Mongolian tribes, right. तो उसमें जनांग सेक्ट ऑफ बुद्धिज्म को फॉलो किया जाता है, तो उनके स्पिरिचुअल लीडर्स को ये टाइटल दिया जाता है, ठीक है। This is not the name, this is the title, that is Khalkha Jetsun Dampa. जो नाइन्थ खालखा जेत्सन दाम्पा थे इनका देहांत हो गया था 2012 में, ठीक है। उसके बाद तिब्बतन बुद्धिज्म में एक प्रथा है, वहां पर यह मान्यता है कि जो लामाज होते हैं, जो ये स्पिरिचुअल लीडर्स होते हैं, ये सेम स्पिरिचुअल लीडर ही हमेशा के लिए हमारे साथ रहेंगे, यानी कि उन्होंने एक शरीर छोड़ा है लेकिन पुनर्जन्म लेने के बाद उनको हमें आइडेंटिफाई करना है, ढूंढना है और उनका जो मॉरल ड्यूटी, स्पिरिचुअल ड्यूटी है टू लीड अस, ठीक है, वो उनसे फॉलो करवानी है, राइट। तो 2016 में दलाई लामा ने अनाउंस किया था कि जो हमारे टेंथ खालखा जेत्सुन दाम्पा हैं, इनका जन्म हो चुका है, उलान बतार में इनका जन्म हुआ है और हम उनकी खोज में लगे पड़े हैं, राइट। और फाइनली अब इनकी खोज कंप्लीट हो गई और वहां पर पता लगा कि एक <clears throat> बहुत ही एफ्लुएंट और influential political and business family जो उलान बतार में थी, राइट, अल, अल्तनार चिंचुलुन, ठीक है, इनके घर पे इनका जन्म हुआ था। ये जुड़वा भाई थे, उनमें से एक भाई, ठीक है, वो क्या है, वो खालखा जेत्सुन दाम्पा निकला। अब देखो इनके फादर का नाम इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, किस फैमिली को बिलोंग करते थे वो इंपॉर्टेंट नहीं है। तिब्बतन बुद्धिज्म के कुछ कॉन्सेप्ट्स इंपॉर्टेंट है और उनको हमने करना है। सबसे पहली चीज कि जो खालखा जेत्सुन दाम्पा हैं, ये तिब्बतन बुद्धिज्म में थर्ड हाईएस्ट स्पिरिचुअल लीडर माने जाते हैं, यानी कि जो हायरार्की है, ठीक है, सबसे ऊपर आते हैं दलाई लामा, ठीक है, उनके नीचे आते हैं पांचेन लामा, ठीक है, P A N C H E N Lama, right, और थर्ड नंबर पे आ जाते हैं खालखा जेत्सुन दाम्पा, ठीक है, तो थर्ड हाईएस्ट स्पिरिचुअल अथॉरिटी है। और तिब्बतन बुद्धिज्म की अगर क्लासिफिकेशन के बारे में बात करें तो यहां पर चार मेन स्कूल्स रहते हैं, ये इनके नाम हैं जो आपके स्क्रीन पर आपको दिख रहे हैं, नियांगमा, काग्यू, साक्या एंड गेलुग। दलाई लामा और पांचेन लामा ये गेलुग स्कूल को बिलोंग करते हैं, और जनांग स्कूल जो बेसिकली है ये साक्य स्कूल का ही एक सबसेक्ट है, ठीक है। साक्य स्कूल टू पार्ट्स में डिवाइडेड बेसिकली है, जिसमें जनांग स्कूल उनमें से एक पार्ट है, राइट। तो ये छोटा स्कूल है, right, offshoot of Sakya Sakya school, और इसी के जो लीडर हैं, spiritual leader, he is Khalkha Jetsun Dampa, जिनको अब खोज लिया गया है और ये अपनी स्पिरिचुअल बेसिकली जो ड्यूटीज हैं उनको फुलफिल करेंगे। तिब्बत में बुद्धिज्म नाइन्थ सेंचुरी एडी में प्रचलित हुआ था, यानी कि जो हमने क्वेश्चन देखा कि अशोक के टाइम पे ये प्रचलित हुआ था, अशोक का जो रेन था, जो राज था, नो डाउट उन्होंने भारत में बुद्धिज्म को पॉपुलराइज करने में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाया, लेकिन इट वाज इन बीसीज, ठीक है, 263 एंड सो ऑन, ये बीसीज में यहां पर मौजूद था। लेकिन तिब्बत में ये थाउजेंड ईयर्स थे, ठीक है, एक हजार, ठीक है, इस तरह से नाइन्थ सेंचुरी एडी का मतलब क्या है, वन थाउजेंड एडी, वहां से तिब्बत में बुद्धिज्म पॉपुलराइज होना स्टार्ट हुआ, यानी कि अप्रोक्सीमेटली हजार साल बाद अशोक के राज के, ठीक है, तो उस हिसाब से आपको उस स्टेटमेंट के बारे में पता लग गया, ठीक है। अब तिब्बतन बुद्धिज्म में एक ऐसा था कि ओरिजिनली पुनर्जन्म का कॉन्सेप्ट ऐसा था नहीं। हाँ, ये जरूर मानते थे कि लाइफ आफ्टर बर्थ हो सकता है, क्योंकि जब तक आपकी वो इच्छाएं पूरी नहीं होंगी तो आप इस मोह माया में फंसे रहेंगे और बार बार आपका जन्म होता रहेगा अनलेस यू अटेन द मुक्ति। लेकिन तेरहवीं सदी के शुरू होने पर, यानी कि 1400 ऑनवर्ड, तिब्बतन बुद्धिज्म में एक सोशल, एक हायरार्की को फॉलो करना स्टार्ट कर दिया गया, जिसमें जो पूरा सोशल मॉन्क्स का ऑर्डर है, ठीक है, रिलीजियस ऑर्डर है, उनके एक लीडर हैं, उनके एक डेप्यूटी हैं एंड सो ऑन, एक हायरार्की बनी हुई है, जिससे ऑर्डर में ये पूरा का पूरा बुद्धिज्म को प्रैक्टिस किया जा रहा है, प्रीच किया जा रहा है और फॉलो किया जा रहा है, ठीक है। तो इसमें तेरहवीं सदी में फर्स्ट इंस्टेंस हमें मिलती है कि रीइंकार्नेशन ऑफ लामास ये होनी स्टार्ट हो गई थी और इसको मानना शुरू कर दिया था यहाँ के लोगों ने, ठीक है। दलाई लामा की अगर बात करूं तो रिसेंटली कुछ साल पहले उन्होंने एक स्टेटमेंट दी थी that as long as you are Buddhist it is necessary to accept past and future rebirth, ठीक है। तो ये तिब्बतन बुद्धिज्म का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बन गया है, ठीक है जी। अब इन सब में से गेलुग स्कूल था, ठीक है, मैंने आपको चार स्कूल बताए, उनमें से गेलुग स्कूल था जिसने बहुत स्ट्रॉन्ग हायरार्की और स्ट्रॉन्ग सोशल ऑर्डर बना दिया, ठीक है। उस सोशल ऑर्डर से काइंड uh, ऑफ आप जानते हैं कि रिलीजन हमें एक तरीके से स्पिरिचुअलिटी तो प्रोवाइड करता ही है, लेकिन जब मॉडर्न लॉ नहीं था तब यही रिलीजन सोशल ऑर्डर मेंटेन करने में भी हेल्प करता था, सोसाइटी को बाइंड रखने में, सोसाइटी के ऊपर कंट्रोल रखने में भी हेल्प करता था। Sociology students you might be able to relate it, right. Durkheim की आपने थ्योरीज पढ़ी हुई हैं तो कहीं ना कहीं उसके साथ भी रिलेटेबल है। तो गेलुग स्कूल इसमें से अपीयर हुआ जिसने एक बहुत स्ट्रॉन्ग हायरार्की को मेंटेन करना स्टार्ट कर दिया और वहां पर tradition of succession with reincarnation start हुआ, जिसका मतलब यह है कि वहां पर ना ऐसा था कि फिफ्थ ग्रैंड लामा, यानी कि इनके जो पांचवें गुरु थे गेलुग स्कूल के, क्या नाम था इनका? नग, नगवांग लोबसांग ग्यात्सो, ठीक है, क्या नाम था? नगवांग लोबसांग ग्यात्सो। इनके फिफ्थ गुरु थे, ठीक है, इनके क्या थे? फिफ्थ गुरु। इन फिफ्थ गुरु ने कहा था कि <clears throat> basically he claimed that he is reincarnation of Avalokiteshvara, और गेलुग स्कूल में ये मान्यता काफी प्रचलित हो गई। उसके बाद यहां पर यह मान्यता आ गई कि जब ये अपना ये पार्श्व पार्श्व या नश्वर शरीर छोड़ेंगे, त्यागेंगे, तब ये पुनर्जन्म लेंगे। तो हमारा ये उत्तरदायित्व बनता है कि हम हमारे इन दलाई लामा को दोबारा ढूंढें, ठीक है। So fifth Dalai Lama was Ngawang Lobsang Gyatso. उसके बाद सक्सेसिवली दलाई लामा को ढूंढा जाता था और यही माना जाता था कि वो इन्हीं के रीइंकार्नेशन है, who himself was reincarnation of Avalokiteshvara. तो आज के जितने दलाई लामा बनते हैं, ठीक है, जो हमारे अभी के दलाई लामा हैं, ये भी जब अपना नश्वर शरीर छोड़ेंगे, त्यागेंगे, तो इनकी दोबारा खोज की जाएगी कि इन्होंने पुनर्जन्म कहां पर लिया। इस खोज में पंचेन लामा एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, that is why he is second in he is the second highest spiritual authority in Tibetan Buddhism, right. तो ये प्रोसेस यहां पर बेसिकली चलता है, ठीक है। एंड जो न्यू लामा आएंगे, दलाई लामा, वो भी माने जाएंगे कि he is also a reincarnation of Avalokiteshvara as well as Ngawang Lobsang Gyatso, ठीक है। ये सिस्टम इनके यहां पर चलता है, ठीक है। अब रीइंकार्नेशन क्या होती है कि जब त्याग दिया जाता है शरीर तो दोबारा एक बच्चे की फॉर्म में पैदा होते हैं और ऐसे कंटिन्यूस लाइन ऑफ सक्सेशन चलती रहती है। तो ये जो बच्चा है जिसको हमने सर्च करना है जिस ताकि वो दलाई लामा बने, इनको कहा जाता है tulkus. Tulkus is a term which means recognise reincarnation. जैसे ये जो बच्चा है जो अभी यूएस बॉर्न मंगोलियन बच्चा मिला, ठीक है, ये क्या है? ये basically what he is, he is तुलकुस, ठीक है, कि उसको रिकॉग्नाइज कर दिया है कि ये रीइंकार्नेशन एक बच्चे के फॉर्म में आ चुकी है, ठीक है। और जो प्रीडिसेसर होते हैं जैसे कि दलाई लामा, ठीक है, ये कुछ निशानियां छोड़ेंगे ताकि अगले दलाई लामा को ढूँढने में, खोजने में आसानी मिले कि मेरा जो पुनर्जन्म होगा वो खोजने में आसानी मिले, ठीक है। अब सिर्फ आपको थोड़ी क्लैरिटी देने के लिए मैं एग्जाम्पल दे रहा हूं, किसी की भी धार्मिक भावना को ठेस पहुंचाना मेरा बिल्कुल उद्देश्य नहीं है। फर्ज कीजिए कि studyiq में हिस्ट्री का, ठीक है, I am the supreme faculty, right. अब मैं कहता हूं कि भाई हमारे यहाँ पर सिस्टम है कि अगर मैं, मुझे कुछ हो जाता है तो मेरा पुनर्जन्म होगा और फिर बच्चों को मैं ही हमेशा हर जन्म, बार बार जन्म लेके हिस्ट्री पढ़ाऊंगा, ठीक है। और अगर आपने मेरे मरण उपरांत अगर मुझे खोजना है तो आपको क्या करना है, मैं पांच ऑब्जेक्ट्स देता हूँ, ठीक है, उन पांच ऑब्जेक्ट्स को ना ऐसे मिक्स करके रख देना, तो बच्चे को बुलाना, बोलना कि पांच ऑब्जेक्ट्स चूज करो, तो उन पांच ऑब्जेक्ट्स में से एक होगी ये घड़ी पीले रंग की, एक होगा ट्राइमेक्स का ये पेन, एक होगी मेरी ये आंखों में ड्रॉप्स डालने वाली दवाई, ठीक है, एक होगा मेरा, यहाँ पर सामान थोड़ा कम पड़ गया, चलो तीन कर लेते हैं, ठीक है, तीन चीजें हैं जो मैं छोड़कर जा रहा हूं, ठीक है। तो वहां पर आ, <clears throat> जो let's say second spiritual authority जो हिस्ट्री की है, let's say Amritsar, ठीक है, अमृतसर सर्च करेंगे, अच्छा चंदन ने पुनर्जन्म लिया है, कहाँ पर लिया है, ठीक है, फिर वो बच्चा ढूंढेंगे, उस बच्चे के सामने रख देंगे पंद्रह बीस ऑब्जेक्ट्स, कहेंगे तीन चीजें चुनो, वो बच्चा उठा लेगा कि ये दवाई, ये पेन और ये घड़ी, ठीक है, वहां कहते हैं कि आ गया जी चंदन आ गया वापस, ठीक है, now he will teach history, right. तो इस तरह से यहाँ पर सिस्टम होता था। ये सिर्फ आपको एक्सप्लेन करने के लिए है, कुछ इस तरह का रिचुअल यहाँ पर फॉलो किया जाता है। एग्जैक्ट डिटेल्स हमें फॉलो कर, मतलब उनको, उनके बीच में घुसने की जरूरत नहीं है, because you people are smart enough, you people understand कि ज़्यादा डेप्थ में जाओगे तो मुंह के बाहर गिरोगे यूपीएससी में, सच बता रहा हूँ, ठीक है। ऐसा मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा कि डेप्थ में जाना नहीं है, डेप्थ में जाना है, लेकिन कहाँ पर संतोष रखना है कि हाँ इतना मैंने कर लिया तो मेरा कल्याण हो जाएगा, वो पता होना चाहिए, ठीक है। अब इसमें ये सारी चीजें हैं, ठीक है। तो बच्चा जो है उसको इस तरह के मल्टीपल टेस्ट देने पड़ते हैं, और भी कई चीजें होती हैं, ठीक है, और भी कुछ उससे पूछ लिया जाता है, अपने पास्ट लाइफ को कोई इंसिडेंट्स रिकॉल करवाए जाते हैं। और अगर कई बार ऐसा भी होता है यहाँ पर इनके ट्रेडिशन में कि दो बच्चों में ना सारे टेस्ट में वो पास हो जाते हैं, तब वो लेते हैं पावर ऑफ डिविनेशन की हेल्प। पावर ऑफ डिविनेशन आप कुछ ऐसा समझ लो, कुछ इस तरह का रिचुअल है कि डिवाइन पावर एक है, उनको हम मानते हैं, ठीक है। ये सिर्फ अगेन आपको एक्सप्लेन करने के लिए, आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए बता रहा हूं, exact ritual is very different, ठीक है, लेकिन उसमें हमने जाना नहीं है। तो क्लैरिटी के लिए और डीमिस्टिफिकेशन एंड सिंप्लीफिकेशन के लिए कुछ इस प्रकार का प्रोसेस है कि let us से, let us से कि कोई uh, एक लेट्स से एक टोटम है, टोटम मतलब something which is considered sacred, ठीक है, ठीक है, वो सेक्रेड है, तो उनके सामने हम एक बाउल के अंदर चिट्स बहुत सारी डाल लेते हैं, उनको शफल करते हैं और सामने रख देते हैं, ठीक है, और वहां पर कहते हैं कि इसमें से ऐसे उछालेंगे तो हवा के प्रभाव से जो चिट इधर की तरफ गिरेगी और उसमें जिसका भी नाम होगा वही हमारे दलाई लामा है, ठीक है। इस तरह के रिचुअल्स काइंड ऑफ हैं, ठीक है। जब ड्रॉ हो जाता है कि दो कंटेंडर्स आ गए, अब डिसाइड कैसे करेंगे इन दोनों में से कौन है, तो फिर इस तरह की पावर ऑफ डिविनेशन का इस्तेमाल किया जाता है और उसके बाद फिर फाइनल प्रोक्लेमेशन की जाती है कि ये हमारे दलाई लामा है, ठीक है। ये सिर्फ समझाने के लिए किया है भाई, अगेन मैं बता रहा हूँ किसी की धार्मिक भावना को ठेस पहुंचाना कतई मेरा ऑब्जेक्टिव नहीं है, only for your understanding and this video is only for UPSC and other competitive exam aspirants जो, uh, बेसिकली art and culture को समझना चाहते हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, या फिर कोई भी ऐसा व्यक्ति जो थोड़ा जानकारी चाहता है, थोड़ी अपनी जनरल नॉलेज बनाना चाहता है, तो उसके लिए है। धर्म की ज्ञान यहां पर पेलने के लिए बिल्कुल नहीं हूं मैं, ठीक है। उसके बारे में मैं साफ बताता हूं, I am not the right authority, not the right person. हाँ, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो चीजें हैं वो मैं अच्छे से समझा सकता हूं, ठीक है। अब ये सारी चीजें हो गई। अब भारत में बुद्धिज्म इंपॉर्टेंट भी है, भारत के लिए दलाई लामा भी इंपॉर्टेंट है। क्यों है भाई, ठीक है। तो दलाई लामा ऐसा है कि he is considered and historically इनको तिब्बतन रीजन के टेम्पोरल अथॉरिटी की तरह माना जाता था। जैसे पोप की अथॉरिटी चलती थी ना, यही रोम इटली शिटली, ठीक है, वहां पर पोप की अथॉरिटी चलती थी, उसी की सत्ता, चर्च की सत्ता होती थी। तो तिब्बत में सोशल ऑर्डर और एक, अ, you know control governance करने के लिए Dalai Lama was a supreme authority. लेकिन चाइना, उसमें रेवोल्यूशन हुई, आज़ादी आई, एक न्यू ऑर्डर बना, वहां पर उन्होंने तिब्बतन, अ, तिब्बत के ऊपर भी अपना परचम लहराना है, तो वहां पर वो अपनी सरकार एस्टैब्लिश करना चाहते थे। तो उसके लिए क्योंकि वहां के लोग दलाई लामा को एक्सेप्ट करते हैं, उनकी अथॉरिटी एक्सेप्ट करते हैं, तो चाइना ने कहा कि लेट अस इनके इसी प्रोसेस को, the very process of this reincarnation, इसी को क्वेश्चनेबल बना देते हैं, अपने आप इनकी क्रेडिबिलिटी कम हो जाएगी। तो चाइनीज अथॉरिटीज क्या करती हैं, दे क्वेश्चन कि आपको कैसे पता भी कि ये अवलोकितेश्वर ही हैं, ठीक है, दलाई लामा इज अवलोकितेश्वर, ठीक है, ये फिफ्थ दलाई लामा के ही रीइंकार्नेशन है, राइट। वो इन्हों-, उन्होंने एक प्रोपेगेंडा ऐसा करना शुरू कर दिया कि ये फ्रॉड है, ये सही में नहीं है, ठीक है, तो चाइना की अथॉरिटी होनी चाहिए, ठीक है। तो उसमें क्या हुआ कि दलाई लामा की जान को खतरा भी हो गया, ठीक है, और तिब्बतन ऑटोनॉमस गवर्नमेंट जो थी वो भी एक तरीके से खतरे में आ गई। तो इन्होंने भारत में शरण ली, ठीक है, पॉलिटिकल असाइलम लिया, और 1959 ऑनवर्ड्स दलाई लामा भारत में ही रह रहे हैं। और, अ, धर्मशाला, ठीक है, उत्तराखंड, धर्म, आई थिंक उत्तराखंड ही है, धर्मशाला, ठीक है, वहां पर ये मौजूद है, वहां पर इनका बेस है, ठीक है। तो 1959 से इंडिया में इनकी <clears throat> एक तरीके से पॉलिटिकल, अ, पॉलिटिकल असाइलम इन्होंने ले रखा है। ये वन ऑफ द रीजन है जिसकी वजह से चाइना और इंडिया के जो रिलेशंस हैं वो कहीं ना कहीं थोड़े बहुत टेंस्ड हैं, ठीक है। चाइना को भी लगता है कि जब तक दलाई लामा है और जब तक इंडिया में उनको शरण मिली हुई है तो कहीं ना कहीं वो सुलगती हुई आग बगावत की हमेशा रहेगी, ठीक है। तो तिब्बतन या तिब्बत का जो मुद्दा है, तिब्बत के ऊपर जो कंट्रोल का मुद्दा है, वो कहीं ना कहीं हमेशा जीवित रहेगा, ठीक है। भारत ने इस पोजीशन के ऊपर अपना डिप्लोमेटिक स्टांस क्लियर कर लिया है। इन्होंने चाइना की पोजीशन, हमने चाइना की पोजीशन को रिजेक्ट किया है, ठीक है। चाइना क्या कहता है, ये रीइंकार्नेशन नहीं है Dalai Lama of the fifth Dalai Lama और अवलोकितेश्वर, ठीक है।
और हमने कहा है कि देखो ये आपकी सरकार नहीं बताएगी कि ये है या नहीं है, ये हम तिब्बत के लोगों के ऊपर छोड़ देते हैं what they want to believe, इसमें हम इंटरफेयर नहीं करेंगे। और वैसे भी सेक्युलरिज्म तो यही होता है ना कि जब स्टेट रिलीजन के मैटर्स में इंटरफेयर ना करे, ठीक है, this is what is secularism. बहुत से लोग ना सेक्युलरिज्म को सेक्युलरिज्म लिख देते हैं, एस आई सी के वाला, ठीक है, बट उनको मतलब ही नहीं पता, ठीक है। बट एनीवेज मैं यहाँ पर डिबेट नहीं स्टार्ट करना चाहता, बट सेक्युलरिज्म का सीधा सीधा मतलब है कि स्टेट जो है रिलीजियस मैटर से थोड़ा सा डिस्टेंस बनाकर रखेगी। इसमें भी पॉजिटिव और नेगेटिव सेक्युलरिज्म आ जाता है। नेगेटिव सेक्युलरिज्म है जैसे कि फ्रांस में फॉलो होता है कि भाई कतई बिल्कुल दूर रहना रिलीजन से, ठीक है, कि अगर बीच के ऊपर कोई आपको ऐसा व्यक्ति दिख जाए कि जो रिलीजियस आइडेंटिटी लेकर घूम रहा है, ठीक है, बुरकीनी नाम की एक चीज़ बड़ी फेमस हुई थी कि जहां पर मिडिल ईस्टर्न क्राइसिस जो 2015 में हुए थे उसके बाद बहुत से रिफ्यूजीज यूरोप में आ गए थे, उनमें से बहुत से रिफ्यूजीज फ्रांस में आ गए थे। फ्रांस की महिलाएं मुस्लिम्स काफ़ी ज़्यादा उनकी पॉपुलेशन बढ़ गई, तो यही मुस्लिम महिलाएं क्योंकि उनको बुर्का पहनना रिलीजियस ऑर्डर के हिसाब से वो ज़रूरी था, तो ये बीच के ऊपर भी जाते थे, तो वो वाटरप्रूफ टाइप की बुरखास पहनकर वहाँ पे घूमते थे और उनको बिकिनी प्लस बुरखा ये मिक्स करके बुरकीनी ये बन गया, ठीक है। फ्रांस ने कहा कि ये क्या, बीच तो सबके लिए है, बीच में कोई ऐसा रिलीजियस आइडेंटिटी नहीं दिखनी चाहिए, तो यहाँ से तो दूर से देख के पता लग रहा है कि she is a Muslim woman, ठीक है, तो ये अलाउड नहीं है। फ्रांस में इस तरह का सीन है थोड़ा, इंडिया में थोड़ा अलग है। इंडिया में है कि भाई इंडिया में पॉजिटिव सेक्युलरिज्म है कि मतलब हम किसी एक रिलीजन को बहुत ज़्यादा फेवर नहीं करेंगे, हम सबको बराबर फेवर करेंगे, ठीक है। कि अगर मान लो कोई सरकार, ठीक है, आ, किसी एक पर्टिकुलर रिलीजन को प्रमोट करने के लिए कुछ पैसा खर्चती है, तो ऐसा नहीं कि सिर्फ एक ही रिलीजन को प्रमोट करने के लिए कुछ पैसा खर्चती है, कि सभी के लिए ऐसा है, ठीक है। This is India secularism, ठीक है। एनीवेज इसमें ज़्यादा अगेन नहीं पढ़ना यार, ये टॉपिक्स डिस्कस करते वक्त साफ बता रहा हूँ, डर लगता है भाई, ठीक है, <laughs> ये कंट्रोवर्शियल सी हो जाती है। वापस इधर आते हैं तिब्बतन बुद्धिज्म के ऊपर, ठीक है। तो तिब्बत के लोग डिसाइड करें कि क्या मामला है पूरा का पूरा, ठीक है। डिस्कशन हमने कर ली अच्छे से, अब इन क्वेश्चंस को आप सॉल्व करने की कोशिश करो। I am very sure कि ये क्वेश्चन आपसे एकदम आसानी से सॉल्व अब हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन ना एक्चुअली भूत क्वेश्चन है, लेकिन आपने मेरे साथ ये सीरीज कर ली, ये current affairs को पढ़ लिया, तो आपके लिए इसको सॉल्व करना काफी आसान बन जाएगा। स्टेटमेंट वन कह रही है कि there are four main schools of Tibetan Buddhism. बिल्कुल सही बात है, चार मेन स्कूल्स हैं, ठीक है। हमने उनके नाम भी देख लिए, थोड़े से डिफिकल्ट हैं, हल्का सा रट्टा लगा लेना। पहली स्टेटमेंट ट्रू है, ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट कह रही है Dalai Lama belongs to Jonang school of Buddhist tradition. No, Gelug school, not Jonang. Jonang जो है वो साक्या का एक सबसेक्ट है, तो वो नहीं है, ठीक है। तो सेकंड स्टेटमेंट गलत है। थर्ड कह रही है Dalai Lamas are believed to be reincarnation of Avalokiteshvara. ये ट्रू है, ये स्टैटिक पार्ट में भी आप पढ़ते हैं। ये मैंने एसआईपी की क्लासेस में भी करा रखा है लोगों को, जहां पर बोधिसत्वास के कॉन्सेप्ट को डिस्कस करते हुए ये अवलोकितेश्वर के बारे में हमने बताया था, ठीक है। <clears throat> बोधिसत्व ऑफ, बताओ कौन से बोधिसत्व माना जाता है? बोधिसत्व ऑफ पैशन, विजडम या व्हाट? कमेंट सेक्शन में इसका आंसर बताना। आंसर इसका भी है one and three is correct. Now this question, let us try to solve this question. इस क्वेश्चन में अगेन तीन स्टेटमेंट्स आपके पास हैं। पहली स्टेटमेंट कह रही है Buddhism became prominent religion in Tibet during reign of Ashoka. ये अगर आपने ये न्यूज ना पढ़ी होती या जो मैंने डिस्कशन आपके साथ की, अगर ये ना करते, आपको लगता कि हाँ यार अशोक काफी ज्यादा पॉपुलराइज कर रहा था, श्रीलंका श्रीलंका और ईस्टर्न नेशंस में अपने बेटा बेटी दोनों को भेज दिया, हो सकता है तिब्बत में भी भेजा हो, ठीक है। लेकिन हजार साल बाद तिब्बत में पॉपुलराइज हुआ था, प्रीडोमिनेंट प्रीडोमिनेंट रिलीजन तिब्बत में हजार साल, लगभग हजार साल से ज्यादा के बाद वो प्रीडोमिनेंट हुआ था तिब्बत में बुद्धिज्म। तो पहली स्टेटमेंट गलत हो जाती है। सेकंड कह रहा है formal system of recognising reincarnation of lamas emerged in thirteenth century, this is true, ठीक है, this is true. And fifth grand lama of Gelug school of Tibetan Buddhism was conferred the title of Dalai Lama, yes, ठीक है, उनका ओरिजिनल नाम मैंने बता दिया आपको। तो जो फिफ्थ ग्रैंड लामा थे उन्होंने दलाई लामा का टाइटल लिया, ठीक है। उसके बाद ये दलाई लामा जो है ना, ये नाम नहीं, ये टाइटल है, ठीक है। आपको मैं एक देता हूं टास्क, जो हमारे मौजूदा दलाई लामा है उनका नाम क्या है, ठीक है। Dalai Lama is a title not a name, उनका नाम क्या है ये कमेंट सेक्शन में जरा बताइए, ठीक है। और इसको अपने नोट्स में ऐड कर लीजिएगा। थोड़ी सी एक्सरसाइज आपको दे रहा हूं, थोड़ा सा दिमाग लगाओगे, थोड़ा सा एफर्ट करोगे तो वो चीज लॉन्ग टर्म मेमोरी में चली जाती है और एग्जाम के टाइम पर रिकॉल भी कर लोगे, ठीक है। तो थर्ड स्टेटमेंट करेक्ट है, सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, दो स्टेटमेंट्स हमारी करेक्ट हैं, आंसर हमारा ऑप्शन बी है, ठीक है। और ये अशोक 268 बीसी से लेकर 232 बीसी के करीब रहा था, नाइन्थ सेंचुरी एडी से बहुत पहले की बात है, ठीक है जी। चलो आगे बढ़ने से पहले अभी काफी कुछ हमने डिस्कस करना है, बट आपको बता दूं कि इन पीडीएफ्स को अगर आप चाहते हो, जो कि आप चाहते हो मुझे पता है, ठीक है, आपको चाहिए, आप नहीं भी बोलोगे तब भी मैं दूंगा, राइट। तो ये रिवीजन के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, ये CSLIVE ग्रुप के ऊपर आपको मिल जाएंगे, which is on Telegram. Instagram पर देखो यार मैं बहुत ज़्यादा एक्टिव तो नहीं हूँ, पर फिर भी मुझे अच्छा लगेगा कि अगर आप मेरे साथ कनेक्टेड रहें, मुझे फॉलो करते रहें। और यहाँ पर क्या है कि क्लासेस के बीच में जब टाइम मिलता है तो येस इंस्टाग्राम के भी मैं मैसेजेस आपके देख लेता हूँ, उनका भी रिप्लाई कर देता हूँ, right. But I would prefer कि आप अपने अगर मेरे साथ इंटरेक्ट करना है तो टेलीग्राम पर at the rate H E double L double O C H A N D A N, यहाँ पर भी मुझे मैसेज कर सकते हैं, इसमें थोड़ा सा ज़्यादा एक्टिव हूँ मैं। टेलीग्राम के CSLIVE ग्रुप के ऊपर अपना ही पर्सनल हैंडल मैं टैग भी कर देता हूँ, ठीक है, तो यहां पर आप मुझे फॉलो कीजिएगा। और हाँ, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज, आप में से बहुत से बच्चे ना कोर्सेज और बुक्स लेना चाहते हैं studyiq की, लेकिन आपको ये शायद पता नहीं है कि मैक्सिमम डिस्काउंट वाला कोड कौन सा है। मैक्सिमम डिस्काउंट जो आपको मिलेगा वो मिलेगा CSLIVE कोड यूज करने पर, ठीक है। और भी कोड है but CSLIVE actually civil services live, ठीक है, तो अट्रैक्ट करो अच्छी बातें अपनी तरफ, ठीक है। आप सिविल सर्विसेज में जाना चाहते हैं, क्रैक करना चाहते हैं, ठीक है, तो CSLIVE कोड बहुत ही प्यारा कोड है, इसको यूज कीजिएगा। फॉर एग्जांपल जैसे आप अपनी ऐप अगर खोलोगे तो ये हमारे सामने जो आपकी स्क्रीन पर ये मोबाइल में दिख रहा है, ये लॉन्ग टर्म बैच है हमारा, ये 2026 को टारगेट करता है। तो जो कॉलेज गोइंग या वर्किंग प्रोफेशनल्स हैं उनके लिए काफी अच्छा बैच है माना जाता है। और यहाँ पर 41,000 का दिख रहा है। कुछ कोड्स हैं जो ऑलरेडी वेबसाइट पर भी आपको मिल जाएंगे, ये आपको ना 31, 32,000 तक का यहाँ तक पहुंच जाएंगे, ठीक है, 41 से 31, 32,000 तक का पहुंच जाएंगे। लेकिन CSLIVE code use करने पर यहाँ पर 30,000 में आप ये कोर्स ले सकते हो, ठीक है। ये क्लासेस 21 मार्च से स्टार्ट हो रही है, मैं ही स्टार्ट करने लगा हूँ इस बैच को, और शाम 6 बजे की ये क्लासेस रहेंगी। We will start with basics of history और उसमें मॉडर्न हिस्ट्री में कराऊंगा। और एक और बात, इस बैच में ना मुझे कहा यह जाता है कि बेसिक्स कराओ हिस्ट्री की, और मैं बेसिक्स में ना एडवांस करा देता हूँ, ठीक है, बताना नहीं किसी को। ये बैच, ठीक है, जो बच्चे अभी सोच रहे हैं ना कि अच्छे से ग्रिप बनाएं, ये बैच ज्वाइन कर लो, ठीक है। बेसिक्स कह रहे हैं, इन्हें एडवांस करा देना है 20 दिनों में, ठीक है। तो ये आपका काफ़ी फ़ायदा इसमें होने वाला है, ठीक है। इसके फीचर्स आपको ऑलरेडी पता है क्या क्या मिलता है, मेंटरशिप मिलती है, हैंड रिटन नोट्स आपको मिल जाते हैं, क्लास के ये जो लाम लश्कारे हैं, ठीक है, ये पीडीएफ की फॉर्म में आपको मिल जाएंगे, क्रक्स मिल जाएगा, वीकली आपके टेस्ट होंगे एमसीक्यूज़ के जिसमें Current Affairs भी कवर्ड रहेंगे, और डेली एक करंट अफेयर प्रोग्राम की वीडियो भी आपको मिलेगी। उसमें इंडियन एक्सप्रेस को छोड़, इंडियन एक्सप्रेस के साथ साथ और कई अखबारों को कवर किया जाएगा, ठीक है, और भी सोर्सेज जैसे PIB, Times of India, Live Mint, इनको भी कवर किया जाता है, ठीक है। एंड अलॉन्ग विद that आपको जो क्रैश कोर्स है प्रीलिम्स का वो फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। आपने एक बार एनरोल कर लिया तो दोबारा क्रैश कोर्स के लिए अलग पैसा नहीं देने पड़ेंगे। 2025 और 26 दोनों क्रैश कोर्स मिल जाएंगे कि मान लो मन कर गया कि 2025 तक मैं, हाँ मेरी तैयारी ठीक है मैं दे देता हूँ, तो मिल जाएगा वो क्रैश कोर्स भी। और अगर प्री क्लियर हो जाता है, चाहे 25 का हो या 26 का हो, तो उसमें आपको मेंस रेजिडेंशियल प्रोग्राम में डाल दिया जाएगा। यहाँ पर आपके पास अब अपॉर्चुनिटी होगी हमारे साथ दिल्ली एनसीआर में आने की। ये प्री अगर क्लियर है तो ये फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर आप हमारे साथ रहोगे, खाने पीने रेंट रूंट ये कोई खर्चा नहीं करना, आपको सिर्फ पढ़ाई करनी है, हमारे कांस्टेंट टच में रहना है और मेंस की दमदार तैयारी करके एग्जाम क्लियर करना है, ठीक है। तो college going students and working professionals, I understand कि दिल्ली आना थोड़ा मुश्किल रहता है आपके लिए, तो उस लिहाज से उस कॉन्टेक्स्ट में ऑनलाइन मीडियम से बहुत अच्छी प्रिपरेशन की जा सकती है। People are doing it, people are cracking. Yes, mains और इंटरव्यू की स्टेज में थोड़ा पर्सनल कॉन्टैक्ट जरूरी रहता है, तो वो चीज़ हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, लेकिन उसमें दिल्ली के बाकी कोचिंग सेंटर्स की तरह आपको धक्के नहीं खाने पड़ेंगे, रेंट वेंट के लिए इधर उधर भटकना नहीं पड़ेगा, ठीक है। और वैसे भी दिल्ली आने का पॉइंट तब बनता है जब मेंस की स्टेज पर आप आ चुके हो, तो ये कोर्स बिल्कुल सही कोर्स है आपके लिए। You can enroll, as you can see I am going to start this course, ठीक है। तो आगे चलते हैं। एंड येस, वेरी इंपॉर्टेंट, जो 2024 के कैंडिडेट्स हैं ना, जो आप में से काफ़ी सारे हैं, ये CSLIVE code use करके ना Current Affairs का प्रोग्राम ले लो। इसमें क्या है कि इसमें अगेन हम पूरे के पूरे Current Affairs को कवर कर रहे हैं, 1.5 साल के कवर कर रहे हैं, लेकिन इसमें थोड़ा सा एडिशनल आपको चीज़ें मिलेंगी, ठीक है। कुछ चीज़ें जो हैं वो थोड़ी सी एडिशनल मिलेंगी, थोड़ा और स्ट्रक्चर में मिलेंगी, तो इन लेक्चर्स के कंपैरिजन में यहाँ पर इस पेड कोर्स में थोड़ा सा बेनिफिट आपको मिल सकता है, ठीक है। 3000 का ये कोर्स आपको मिल जाएगा CSLIVE use करके। तेरह मार्च से, पंद्रह मार्च से इसकी क्लासेस स्टार्ट हैं शाम 4 बजे। मैं आपको मिलूंगा 29 मार्च को, ठीक है। I will be taking art and culture component, जहां पर और कॉम्प्रिहेंसिवली art and culture को कवर किया जाएगा, ठीक है। इसी के साथ साथ इसमें जीएस के साथ साथ सी सैट के भी फुल लेंथ टेस्ट आपको मिल जाएंगे। ये लाइव बैच रहेगा तो इंटरेक्शन थोड़ी हो जाती है, तो quite a nice batch current affairs के लिए। अगर आप कंफ्यूज्ड हैं या डेढ़ साल में इतने अच्छे से कवर नहीं कर पाए तो it's a good batch for that. चलिए इस क्वेश्चन को देखते हैं। I am very sure ये क्वेश्चन भी ना भूत क्वेश्चन लगेगा आपको, ठीक है। ध्यान से पढ़ो इस क्वेश्चन को। तीन स्टेटमेंट्स हैं, ठीक है। तीन स्टेटमेंट्स किसके कॉन्टेक्स्ट में है? पट्टनम के कॉन्टेक्स्ट में, ठीक है। पहले तो यही नहीं पता लगेगा कि भाई ये पट्टनम है क्या, विशाखापट्टनम, केड़ा पट्टनम भाई, ठीक है। तो क्वेश्चन नहीं बता दे कि आर्कियोलॉजिकल साइट है, ठीक है, केरला में है, है? तो पट्टनम केरला में आर्कियोलॉजिकल साइट है। तो पहली स्टेटमेंट कह रही है कि it was part of Muziris, ठीक है, a region, historical region which was referred to as first emporium of Indian Ocean. ये क्या है? सेकंड कह रहा है कि excavation at Pattanam reveals a strict adherence to social hierarchy and caste. इसमें मेरे जैसा व्यक्ति ना तुक्का लगाना शुरू कर देगा कि यार साउथ इंडिया, केरला, इजावास, कास्ट सिस्टम तो होगा यार, ये तो ट्रू होनी चाहिए। थर्ड कह रहा है being a gateway to India from Indian Ocean, Pattanam was heavily fortified and there are evidence of presence of sophisticated weaponry. Indian Ocean, invaders, ये भी सही होना चाहिए, ठीक है। तो मेरे जैसा बंदा ना इन दो चीज़ों को सही मान के गलत कर देगा ये क्वेश्चन, ठीक है। तो अब इसको डिस्कस करते हैं, then you will tell me the correct answer of this particular question. तो इसका जो कॉन्टेक्स्ट है, देखो यार ज़्यादातर न्यूज़ ना इंडियन एक्सप्रेस में बहुत अच्छी सी मिल जाती हैं, बट द हिंदू क्योंकि साउथ इंडियन अखबार है तो कुछ साउथ इंडिया के कल्चर की न्यूज़ यहाँ पर भी अच्छी मिल जाती है, ठीक है। मैं बिल्कुल आउटराइटली ये नहीं बोलूँगा कि द हिंदू छिच्ची गंदा, नहीं नहीं नहीं, हिंदू भी अच्छा अखबार है, बट इंडियन एक्सप्रेस बेस्ट है, ठीक है, इंडियन एक्सप्रेस बेस्ट है, राइट। अगर मैं द हिंदू की सीरीज भी कर रहा होता ना studyiq के यूट्यूब चैनल पे, मैं तब भी कहता इंडियन एक्सप्रेस बेस्ट है। मेरा पर्सनल फेवरेट देखो क्या है, टाइम्स ऑफ इंडिया, ठीक है। अब इसमें ना कहना सॉरी आप तो हिपोक्रेट हो ये, बट टाइम्स ऑफ इंडिया में मजा आता है, बट एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वो इतना ज़्यादा तो बात नहीं, इंटरव्यू के टाइम पर इट कैन एक्चुअली हेल्प. चलो यहां पर आते हैं। पट्टनम क्या है? पट्टनम ना सेंट्रल केरला में, मैप में दिख रहा है ये पट्टनम, सेंट्रल केरला में ना एक जगह है जहां पर हमने ना खोदना शुरू कर दिया, ठीक है। खोदना क्यों शुरू कर दिया, इसकी रेफरेंस मैं आपको कहां से दूंगा, तमिलनाडु की एनसीईआरटी बुक से। उसको एनसीईआरटी नहीं, तमिलनाडु स्टेट बोर्ड की बुक की बात करते हैं। वहां पर ना कहा गया है कि सिक्स सेंचुरी से नाइन्थ सेंचुरी एडी के टाइम पर ना चेरास का राज चलता था, लेकिन जो हमें एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन मिलती है ना कि किस, किस तरह की सोसाइटी थी, किस तरह के लोग थे, ये नाइन्थ सेंचुरी के बाद से हमें ज़्यादा क्लैरिटी मिलती है। तो मतलब इस रीजन की ना हिस्ट्री के बारे में हमें अभी बहुत सी चीज़ें नहीं पता, इसलिए हम खड्डे खोद खोद के देखने की कोशिश करते हैं कि यार कैसे लोग थे, पानी किस में पीते थे, ठीक है, आंखों में आई ड्रॉप्स डालते थे कि नहीं डालते थे, या इनके कप पॉटरी किस तरह की थी, ठीक है, उससे हम डिराइव करते हैं, कोशिश करते हैं कि हमें पता लग जाए कि सोसाइटी कैसी थी, लोग कैसे थे, स्वैग था उनमें या नहीं था, समथिंग लाइक दैट, राइट. तो इसमें हमने खड्डे खोदे, खड्डे खोदने पे हमें बड़े सारे बर्तन मिल गए भाई। बर्तनों को देख के हमने अंदाजा लगा लिया कि भाई फिफ्थ सेंचुरी बीसी से लेकर फिफ्थ सेंचुरी एडी तक ये थ्राइव कर रहा था, पट्टनम की पूरी वाइब चल रही थी, ठीक है। तो इस वाइब से हमें पट्टनम और केरला की हिस्ट्री के बारे में काफी कुछ पता लगता है। Let us try to look at it, ठीक है। तो सबसे पहले तो देखो पट्टनम ऐसा है कि ये मुजरिस का पार्ट था, मुजरिस केरला में ही एक रीजन है, उसी का पार्ट था। मुजरिस को अगर इसके ओरिजिन देखें ना, एटमोलॉजिकल ओरिजिन देखें, तो ये तमिल भाषा से डिराइव हुआ हुआ नाम है। इसको कहते हैं मुसरी। मुसरी का मतलब होता है लैंड ऑफ सेवन रिवर्स, और वो केरला इंडिया उसको बेसिकली रेफर करता था। अब इसमें क्योंकि it was an you know emporium at Indian Ocean, which basically means कि यहाँ पर बहुत सारे uh, दूसरे कंट्री से जिन लोगों ने अपना सामान इंडिया में बेचना होता था और इंडिया से सामान खरीद कर वापस अपने देश में जाना होता था, तो वो एक्सचेंज का ये एक हार्बर हुआ करता था। बहुत सारे जहाज आ रहे हैं, पोर्ट कर रहे हैं, डॉक कर रहे हैं अपनी शिप्स को, सामान लाद रहे हैं, छोड़ रहे हैं, लेके जा रहे हैं, ये सब था। तो कॉन्सिक्वेंटली पटनम आपको नहीं लगता एक मल्टीकल्चरल रीजन रहा होगा? बिल्कुल रहा होगा। कई ग्रीक को मजा आना शुरू हो गया था यहाँ पर। उन्होंने कहा कि यार इतना थकान हुई हुई है, इतनी दूर से ट्रैवल करके आए हैं, कर लेंगे बिजनेस भी, थोड़ी देर यहाँ पर रुकते हैं, ठीक है। तो उन्होंने कुछ अपनी एस्टैब्लिशमेंट्स और घर घुर बनाने स्टार्ट कर दिए थे, ठीक है। एक आधा मुंडू शुंडू भी रख लिया था कि चल जब तक मैं उधर यूरोप में वापस जाऊंगा जरा ध्यान ध्यान रखना। उसने कहा कि टेंशन ना लो boss, I will take care of it, right. तो यहाँ पर मल्टीकल्चरल आर्कियोलॉजिकल साइट है और मल्टीकल्चरल इथोस थी पटनम की, ठीक है। इसका जो पीक फेज था, ठीक है, यहाँ पर बेसिकली क्या है, हमें इतना सारा सामान मिला कि इसमें पता लगा कि जो पीक फेज था हंड्रेड बीसी यानी कि फर्स्ट सेंचुरी बीसी से लेकर सेकेंड सेंचुरी एडी तक इसका पीक फेज चला था, ठीक है। कमर्शियल एक्सचेंज होते रहते थे किन के साथ, ये Middle East, Greco Roman culture जो है और एंशिएंट इंडिया की जो साउथ साउथ इंडिया की सोसाइटीज हैं उनके साथ ये सब हमारा वार्तालाप रहता था। 45 लाख शेड्स मिले हैं हमें यहाँ पर, शर्ट्स, शर्ट्स मतलब आर्टिफैक्ट्स और सेरेमिक आर्टिफैक्ट्स आप कह सकते हो। इन 45 लाख सेरेमिक आर्टिफैक्ट्स में से डेढ़ लाख आर्टिफैक्ट्स के करीब, ठीक है, डेढ़ लाख से थोड़ी सी कम, ये मेडिटेरेनियन, नील नदी के पास के, लाल सागर के पास के, वेस्टर्न और ईस्टर्न इंडियन ओशन, ठीक है, वेस्टर्न इंडियन ओशन किस तरफ पड़ जाता है, ये मेडागास्कर के पास का रीजन, और ईस्टर्न इंडियन ओशन जो है ये आपका साउथ ईस्ट एशियन नेशंस थोड़े से इसमें आ जाते हैं, और साउथ चाइना सी भी उतनी रीजन को बिलोंग करता है। तो इतने सारे हमें सेरेमिक्स मिले, मतलब यहाँ पर बहुत सारा ट्रेड और ये सब चलता था, तो तभी मल्टीकल्चरल सोसाइटी तो है। अब आप खुद मुझे बताओ कि जिस सोसाइटी में इतने सारे कल्चर से लोग आ रहे हैं, क्या वहां पर सोशल हायरार्की हो सकती है? क्या वहां पर कास्ट सिस्टम चलेगा? कास्ट सिस्टम हिंदुइज्म में है, ठीक है, हिंदुइज्म का एक बड़ा आ, बहुत देर से फॉलो हो रहा है, तो यहाँ पर एक सिस्टम बन गया, पर यहाँ पर कास्ट सिस्टम नहीं चलेगा। तो हमें ये जो आर्टिफैक्ट्स मिले इनको हमने स्टडी किया तो हमें कुछ चीज़ें पता लगी। पहली चीज़ कि इधर सोशल हायरार्की कोई नहीं थी, कि ऐसा नहीं कि ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र और अवर्ण, ऐसा नहीं था, ठीक है, यहाँ पर कोई ऐसी सोशल हायरार्की नहीं थी। दूसरी चीज, इधर आइडल वर्शिप भी नहीं होती थी, यहाँ पर कोई ऐसा एलैबोरेट टेम्पल स्ट्रक्चर नहीं मिला, कोई मूर्तियां नहीं मिली, ठीक है, सेरेमिक्स इतने सारे मिले हैं, तो अगर बहुत सारी मूर्तियां मिलती तो हमें पता लग जाना था कि आइडल वर्शिप हो रही है, लेकिन आइडल वर्शिप के कोई एविडेंस इधर मिले नहीं। वेपनरी का एब्सेंस था यहाँ पर, इंडियन ओशन के एकदम माउथ के ऊपर था, बहुत सारे लोग आते जाते रहते थे, तब भी बहुत ज़्यादा वेपन वेपनरी नहीं मिली यहाँ पर, जिससे ये पता लगता है कि पटनम में रहने वाले जो लोग थे वो शांति प्रिय लोग थे, बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े में बिलीव नहीं करते थे। और यहाँ पर जो बुरियल होते थे वो सेकेंडरी नेचर के होते थे। सेकेंडरी नेचर के बुरियल का क्या मतलब है कि यहाँ पर जो शव है उसको जलाया जाता था। आप जानते हैं कि जब जलाया जाता है तो सब कुछ जल जाता है, हड्डियां कुछ रह जाती हैं, तो उन हड्डियों को दबा दिया जाता था। This is called secondary burial. तो ये प्रैक्टिस फॉलो की जाती थी और जो इथोस था वो सेक्युलर था, ठीक है, ऑब्वियसली सेक्युलर ही होगा जब इतना मल्टीकल्चरल यहाँ पर सब कुछ चल रहा है, तो ऐसे औरंगजेब की तरह कोई आकर एक ही रिलीजन को प्रोपोगेट करे, उन्होंने कहना कि जा बाहर में जा, हमने नहीं करना तेरे साथ बिजनेस, ठीक है, तो वो इकोनॉमिकली भी नुकसान हो सकता है, ठीक है। तो इसलिए क्योंकि ये एक तरीके से गेटवे था बाकी पूरे इंडिया के ट्रेड को लेकर और इंडिया के लिए गेटवे था बाकी दुनिया में अपने प्रोडक्ट्स को पहुंचाने का, तो इसलिए सेक्युलर इथोस यहाँ पर था। ये कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स हमें यहाँ पर एक्सकवेशन से मिली हैं। ये चीज़ हमने डिस्कस कर ली। अब आप खुद इस क्वेश्चन का आंसर बताएंगे, मुझे बहुत खुशी होगी यार। एक तो वीडियो को लाइक करना है, आप लोग ना लाइक नहीं करते, और मैं साफ बता रहा हूँ यार, मैं मेरे को ना थोड़ा सा नाराज़ हो जाता हूँ मैं जब व्यूज़ तो बहुत सारे हैं, अच्छे से आपने चीज़ें सीख भी ली, पढ़ भी लिया फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है, थोड़ी बहुत एडें बीच में आ जाती हैं, क्या करें अब, ठीक है, बट आप लाइक किया करो ना यार, लाइक करोगे तो मुझे भी मोटिवेशन मिलेगी, ठीक है, इसको हम और बड़ा you know एक एंडीवर अपना बना सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर पट्टनम के कॉन्टेक्स्ट में तीन स्टेटमेंट है। पहली स्टेटमेंट कह रही है कि Pattanam was part of Muziris which is referred to as first emporium of Indian Ocean, ठीक है, दिस इज ट्रू। मुजिरिस को first emporium of Indian Ocean कहा जाता है कि बेसिकली इंडियन ओशन में ये पहला एक तरीके से हिस्टोरिकली ऐसा था, रीजन था जहां पर बहुत सारी सोसाइटीज, बहुत सारे रीजन से लोग आकर अपना सामान एक्सचेंज वगैरह करते थे, ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट कह रही है excavation of Pattanam reveals a strict adherence to social hierarchy and caste, this is false. Third statement कह रही है being a gateway of being a gateway to India from Indian Ocean, heavily fortified था, सोफिस्टिकेटेड वेपनरी थी, कोई ऐसी सोफिस्टिकेटेड वेपनरी नहीं मिली, ठीक है, ये भल्लाल देव नहीं थे, ठीक है, जो वो खच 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 वाला चैरियट, उनका चैरियट इनके पास नहीं था। सेकंड थर्ड जो है वो फॉल्स है, एक ही ट्रू है, आंसर इज ऑप्शन ए, ठीक है। मज़ा आया कि नहीं आया ये कमेंट्स में बताना है मुझे, कमेंट्स लाइव चैट में ठीक है आप लिख देते हो, जो तारीफें हैं ना वो कमेंट्स में लिख दिया करो, ठीक है, it should stay for all eternity. अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, वाइकोम सत्याग्रह, ठीक है, चलो इसका आंसर अभी बताओ मुझे। वाइकोम सत्याग्रह क्या है कि it was salt satyagraha launch from coast of Travancore. Travancore Travancore आपको पता है कि केरला की ही कोस्ट, बेसिकली सदर्न टिप के पास जो है ना केरला के ट्रेवेंकोर मौजूद है। तो ये सॉल्ट सत्याग्रह जो वहां पर हमने लॉन्च किया था, it refers to that Vaikom Satyagraha. बहुत से लोग मुझे पता है इसको ट्रू मानेंगे, ठीक है, गलत है पर मानेंगे, मुझे पता है आपका, तो इसीलिए मैंने इसको कवर किया ताकि इस पर क्लैरिटी मिल जाए। क्यों मिले ये भी मैं अभी बताऊंगा, ठीक है। इसको रट लेना अपने स्टैटिक में भी, जो आप बिपिन चंद्र पढ़ रहे हो, सोनाली बंसल पढ़ रहे हो, studyiq की किताब पढ़ रहे हो, या फिर कचरा, नहीं यार ऐसे तो नहीं मैं बोल सकता, स्पेक्ट्रम को जहां पर कचरा बोला ना ये डिलीट कर देना प्लीज, या फिर स्पेक्ट्रम पढ़ रहे हो जिसमें फैक्चुअल एरर्स कई बार मिल जाती हैं, ठीक है। तो वाइकोम सत्याग्रह के बारे में पढ़ लेना अच्छे से, इस पे क्वेश्चन आएगा, आएगा, ठीक है, आने वाला आएगा। अब देखो पहली स्टेटमेंट क्या कह रही है कि सॉल्ट सत्याग्रह, ये सॉल्ट सत्याग्रह था ही नहीं, it was basically a temple entry या कास्ट मूवमेंट थी ये, ठीक है, तो सॉल्ट का कोई लेना देना था नहीं। T K Madhavan, K Kelappan, K P Kesava were the pioneers of Vaikom Satyagraha. ये स्टेटमेंट आपको ट्रू लग रही होगी, ट्रू है भी। Satyagraha was officially withdrawn on November 30th 1925। अब इसके बारे में पता ही नहीं होगा जब तो कहां से करोगे, और ऊपर से जो लोग फर्स्ट स्टेटमेंट को ट्रू मानेंगे वो थर्ड को गलत कर देंगे। उन्होंने कहना है कि यार सिविल डिसोबीडियंस 1930s में हुई थी, ये 1925 लिखा हुआ है, इसका मतलब गड़बड़ है, लोचा है, तो ये तो गलत ही है, ठीक है। ऐसे गलतियां करते हो आप। अब इसको डिस्कस करते हैं। डिस्कशन करने के लिए ये क्यों जरूरी है, क्यों आपको पता होना चाहिए, उसका कारण क्या है? उसका कारण है कि इसके 100 वर्ष पूरे हुए हैं इस वाइकोम सत्याग्रह को लॉन्च हुए हुए। वाइकोम सत्याग्रह ट्रेवंकोर में मौजूद वाइकोम महादेव टेम्पल की एंट्री को लेकर सत्याग्रह था, ठीक है। इसमें क्या था कि ट्रेवंकोर में प्रिंसली स्टेट थी, आप सबको पता है, ठीक है। मन्ना वर्मा इस तरह के टाइटल्स इनके हुआ करते थे, ये हम हिस्ट्री में भी पढ़ते हैं। इनकी सोसाइटी और एडमिनिस्ट्रेशन ना बड़ी रिजिड थी, वेरी रिजिड, ठीक है। कस्टम्स बहुत से होते थे, रूथलेस होती थी कि लोअर कास्ट लोगों की एक्सप्लोइटेशन बहुत ज़्यादा होती थी, हद से ज़्यादा, राइट। यहाँ पर कुछ लोअर कास्ट थी जैसे कि एजावाज एंड पुलायाज, इनको अपर कास्ट से दूर रखा जाता था और एक तरीके से पराया की तरह ट्रीट किया जाता था, ठीक है। जैसे कि इनकी टेम्पल एंट्री में, इन टेम्पल में तो छोड़ो, उसके आसपास की सड़क पर भी चलना इनके इनकी वहां पर भी पाबंदी लगी पड़ी थी, ठीक है, और टेम्पल में तो आ ही नहीं सकते थे। अब कुछ ऐसी गतिविधियां हुई हमारी ट्वेंटियथ सेंचुरी में जिसमें कि इन बैकवर्ड कास्ट के लोगों को ना इस बात की सचेतना हो गई, ये इस बात का आभास हो गया कि यार ये तो शोषण हो रहा है हमारा, और अगर हम आज़ाद भारत का विजन देख रहे हैं, उस आज़ाद भारत में इस तरह के शोषण की कोई जगह नहीं है, ठीक है। तो इस सब में क्या हुआ कि 1923 में कांग्रेस की एक मीटिंग हो रही थी काकीनाडा में, ठीक है। Indian all India Congress committee जो थी, वर्किंग कमेटी जो होती थी इनकी, उसकी मीटिंग चल रही थी काकीनाडा में। तो इस मुद्दे को हाईलाइट करने के लिए टीके माधवन ने यहां पर ना एक रेजोल्यूशन पास करवाया, ठीक है। वहां पर सबकी नजरों में आया, सबकी नॉलेज में आया कि ठीक है यार बहुत extreme form of prejudice against backward caste ये हो रहा है, तो हमें कुछ तो देखो करना पड़ेगा। सब्सिक्वेंटली कांग्रेस ने अनटचेबिलिटी कमेटी बिठाई, ठीक है, और ये काम केरला की जो प्रदेश कांग्रेस कमेटी है उसने जनवरी अगले साल जनवरी 1924 में कर दिया। और इनका काम था कि जो भी बैकवर्ड या जो हरिजन्स हैं इनके जितने मुद्दे हैं उनको डिस्कस करके लोगों को मोबिलाइज करके कुछ डिमांड्स रखी जाएं in front of the administration, ठीक है। तो इसमें टी के माधवन, के पी केशवा मेनन और K P Kelappan, these are known as the pioneers of Vaikom Satyagraha, क्योंकि इन्होंने लोगों को मोबिलाइज करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। इसी के साथ साथ हिस्टोरिकली कुछ और फैक्टर्स भी थे जिसने कि बैकवर्ड कास्ट में ना ये अवेयरनेस जगाई कि भाई नहीं, ये सही नहीं है जो हमारे साथ हो रहा है, ठीक है। ये फैक्टर्स क्या थे? क्रिश्चियन मिशनरीज की कुछ एक्टिविटीज। क्रिश्चियन मिशनरीज क्या करते थे, उनका काम था कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट करना। अब क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट करने के लिए उनसे लोगों से उनका ओरिजिनल धर्म छुड़वाना है। वो कैसे होता है? आपके धर्म की गलत बातें आपको बताकर, ठीक है। उससे आपको खुद ही कहोगे कि हाँ यार इतना कुछ खास रखा नहीं धर्म में, हम कन्वर्ट हो जाते हैं। तो क्योंकि इन बैकवर्ड कास्ट के साथ बहुत शोषण हो रहा था इनका, तो कॉन्सिक्वेंटली क्रिश्चियन मिशनरीज ने उनको कन्वर्ट कर दिया। और जब कन्वर्जन हो जाती थी तो ब्रिटिश सरकार भी जॉब सर्विसेज में इन कन्वर्टेड क्रिश्चियंस को थोड़ी प्रेफरेंस देती थी, जिसकी वजह से एक ऐसा समय जहां पर ये बिल्कुल कट ऑफ हो रखे हैं मेन स्ट्रीम सोसाइटी से, on and on the other hand after being converted उनको जॉब्स मिल रही हैं, वो थोड़े एफ्लुएंट होना स्टार्ट हो गए हैं। तो उस कॉन्टेक्स्ट में क्या है कि जब कोई एफ्लुएंट होता है ना, तो तब उसको मतलब अब उसका पेट भरा हुआ है, तो अब वो दूसरी चीजें भी सोच पा रहा है कि ये शोषण हो रहा है, ये गलत है, और मेरे कितने, मैं तो कन्वर्ट होकर मैंने कर लिया, लेकिन कितने मेरे भाई बहन और रिश्तेदार ऐसे हैं जिनका अभी भी शोषण हो रहा है, तो आवाज तो उठानी पड़ेगी। इसी के साथ साथ ट्रेवेंकोर के महाराजा अयिलम तिरुनल, इन्होंने कुछ साल पहले काफी सारे रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस किए थे, जिसमें कि एजुकेशन को लेकर इनका प्राइमरी फोकस था, जहां पर इररिस्पेक्टिव ऑफ योर कास्ट आपको एजुकेशन दी जाएगी। इसकी वजह से काफी सारे ये सो कॉल्ड बैकवर्ड कास्ट के लोग एजुकेट भी हो गए, और जब किसी के पास एजुकेशन आती है अवेयरनेस भी आती है, और अवेयरनेस आने से ये पता लगा कि हमारा शोषण हो रहा है and this needs to be stopped. Along with this कुछ कैपिटलिज्म की कुछ फोर्सेस ने न्यू सोशल हायरार्कीज क्रिएट कर दी। एग्जाम्पल देता हूं, सोशियोलॉजी स्टूडेंट्स इसके साथ रिलेट कर पाएंगे। एक एग्जाम्पल देते हैं, हम सोशो के ना पेपर टू में इस तरह की चीजें पढ़ते हैं वैसे। <clears throat> इसमें ऐसा है कि जब ब्रिटिश आए तो ब्रिटिश के और कैपिटलिज्म के आने से मॉडर्निटी आई, जहां पर न्यू टाइप ऑफ जॉब्स की जरूरत पड़ रही है। एग्जाम्पल पोस्टमैन की अब जरूरत पड़ रही है। अब इसमें ना ब्राह्मण्स ने इस जॉब के लिए जब फाइट करना शुरू किया तो बैकवर्ड कास्ट जो अब थोड़े से एजुकेट हो चुके हैं thanks to महाराजा अयिलम तिरुनल, इन्होंने कहा कि यार ब्राह्मण पोस्टमैन कैसे बन सकता है, पोस्टमैन को हर घर में जा जाके चिट्ठियां देनी होती हैं, ठीक है। तो ब्राह्मण, अब चिट्ठियां शूद्र के भी जा सकती हैं, तो ब्राह्मण ऐसे शूद्र के घर चिट्ठी देगा वो तो दूषित हो जाएगा, ये तो गलत बात है भाई, बहुत गलत बात है, तो ब्राह्मण तो नहीं बन सकता। ये पोस्टमैन की जॉब के ऊपर हमारा जो आप हमें शूद्र कहते हो या अनटचेबल कहते हो, हरिजन कहते हो, हमारा अधिकार होना चाहिए, ठीक है। और ये देखा भी गया, ठीक है, कि पोस्टमैन की जॉब्स काफी सारे यहाँ पर हरिजन बेसिकली उनको मिली, because they can go anywhere. Yes, Brahmin छोटी जाति में, सो कॉल्ड ब्राह्मण छोटी जाति में, छोटी जाति के घर में जाकर पल्यूट हो सकते हैं, ऐसी तब मान्यता थी, अब नहीं है, ठीक है। लेकिन उन्होंने कहा था कि हम तो हैं ही छोटी जाति के, तो हमारा तो सौभाग्य है ब्राह्मण के घर चिट्ठी पहुंचाने का। हाँ, थोड़ा गंगा जल से आप कर लेना उसको क्लीन, ठीक है, पर चिट्ठी तो हम ही पहुंचाएंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों ने ना एक एजर्टिवनेस पैदा की बैकवर्ड कास्ट एजावा एंड पलायस में, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि अभी जब ये ना एजर्टिव हो गया, एजर्टिव मतलब अपने अधिकारों को लेकर सचेत हैं और उनको डिमांड कर रहे हैं, राइट। तो 30 मार्च 1924 को इन्होंने डिसाइड किया कि यार ये बड़ी गलत बात है कि वाइकोम महादेव टेंपल में हमारी एंट्री बैंड है और आसपास की सड़कों पर भी एंट्री बैंड है, ठीक है। तो इन्होंने कहा कि अब हमें इसको ब्रेक करना है, ये शोषण हम नहीं होने देंगे, तो चलो वहां चलते हैं। अब मंदिर की रोड्स, मंदिर की रोड्स है ना, उन रोड्स के स्टार्ट होने से पहले ना एक बोर्ड लगा हुआ था कि यहाँ छोटे कास्ट का या बैकवर्ड कास्ट का अंदर आना मना है। उस बोर्ड से 50 यार्ड की दूरी के ऊपर पुलिस ने इनको रोक लिया। वहां पर तीन, तीन नायर, एजावा और पुलाया कम्युनिटी से ना लोग यहाँ पर उन्होंने इस ऑर्डर को डिफाई किया और मंदिर की सड़क के पास आके बैठ गए, ठीक है। इनके नाम थे गोविंद पानिकर, बुलेयन एंड कुंजप्पू, ठीक है, ये तीन लोग थे, ठीक है। तो ये इनके, इनको रिस्पेक्ट करने के लिए इनकी मूर्तियां भी कुछ म्यूजियम में आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर ये क्लैरिफाई कर दूं कि इनको पायनियर नहीं मानना, पायनियर जो है ना वाइकोम सत्याग्रह के, वो यही तीन लोग माने जाते हैं, माधवन, मेनन एंड कलप्पन, ठीक है। ये जो हैं ये माने जाते हैं कि वाइकोम सत्याग्रह में सबसे पहले जो सत्याग्रह ऑफर किया वो पानिकर, बुलेयन एंड कुंजप्पू ने किया, ठीक है। वहां जाकर सड़क के ऊपर बैठ गए, पुलिस ने इनको उठाया, जेल में डाल दिया। इसके बाद इन कम्युनिटीज ने डिसाइड किया कि हर दिन हम तीन तीन लोग भेजेंगे अपनी कम्युनिटीज में से, राइट, और वो प्रोटेस्ट करेंगे, right, and they will walk on the prohibited roads, right. जितने लीडर्स ऐसे जा रहे हैं सभी के सभी ऐसे अरेस्ट होते गए। इसमें महिलाओं का भी पार्टिसिपेशन था। E V Ramaswamy Naicker socio religious reform movements को कवर करते हुए और कास्ट मूवमेंट्स को कवर करते हुए आप स्टैटिक पार्ट में इनके बारे में पढ़ते हैं। इनको पॉपुलरली पेरियार भी कहा जाता था, ठीक है। तो इनकी वाइफ नगमई, इन्होंने भी पार्टिसिपेट किया था वाइकोम सत्याग्रह में, और इनकी सिस्टर कन्नमल, इन्होंने भी पार्टिसिपेट किया था इन वाइकोम सत्याग्रह, राइट। अब जब ये सारी चीजें हो रही थी तो गांधी ने कहा कि यार फुटेज बहुत हो, महात्मा गांधी ने कहा कि फुटेज बहुत मिल रही है यार, ठीक है, मुद्दा बड़ा बन गया है, ठीक है, तो चलते हैं फिर थोड़ा सॉर्ट आउट कराते हैं मामला, ठीक है, थोड़ा हेडलाइंस भी बनेंगे, ठीक है, और रिस्पेक्टफुली सेइंग, ठीक है, वेरी रिस्पेक्टफुली सेइंग, लेक्चर को थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए यार ये चीज़ें करनी पड़ती हैं थोड़ी सी, राइट। अब उसमें चूं चढ़ाना करना, ठीक है। तो ये वाइकॉम पहुंचे मार्च 1925 में, ठीक है। इन्होंने कहा कि यार मुझे ना साउथ अफ्रीका में ट्रेन से धक्का मार दिया था, मैं ट्रेन से ही जाऊंगा, ठीक है, तो इंडिया में देखता हूँ अब कौन मुझे धक्का मारता है, मैंने कपड़े जितने पहनता हूँ उतने पहनूंगा, ठीक है, अब देखते हैं कौन धक्का मारता है, मेरा देश है, मेरा मुल्क, मेरा देश, मेरा ये वतन, शांति का उन्नति का प्यार का चमन, ठीक है, ऐसा कुछ गाना भी है अजय देवगन की फिल्म का है, but anyways coming back here. तो यहाँ पर वाइकोम में 1925 मार्च में पहुंच गए और वहां पर इन्होंने कहा कि यार मामला तो बड़ा है, तो अथॉरिटी कौन है? अथॉरिटी थी वहां पर महारानी सेतु लक्ष्मीबाई, ठीक है, she was a regent queen, क्योंकि जो राजा थे ना वो भी छोटे थे, तो उनके बिहाफ पर महारानी सेतु लक्ष्मीबाई का राज चल रहा था। उन्होंने कहा कि यार देखो यार इतना सारा बवाल हो रहा है, आने दो, मान लो बातें। उन्होंने कहा कि पुलिस कमिश्नर से बात करो। डब्ल्यू एच पिट ट्रावनकोर के पुलिस कमिश्नर थे, उनके और गांधी जी के बीच में बातें हुई। बात करने के उपरांत सभी पॉलिटिकल प्रिजनर्स को रिलीज कर दिया गया, ठीक है, जो रोड्स थी उनको एक्सेस दे दिया गया, उन्हें टेम्पल के आसपास के रोड्स इन कम्युनिटीज के लिए खुलवा दी गई, लेकिन टेम्पल एंट्री फिर भी नहीं हुई, ठीक है। तो ये आउटकम थी वाइकोम सत्याग्रह की, ठीक है। तो टेम्पल टेम्पल के आसपास की सड़कें खुल गई, टेम्पल एंट्री नहीं खुली, this was the outcome. Political prisoners release कर दिए गए। तो इस इतने में भी ये कम्युनिटीज़ का दिल बड़ा था, इन्होंने कहा कि चलो ठीक है, it's a good step to start, ठीक है, धीरे धीरे हम टेम्पल एंट्री के लिए भी आगे अपनी आवाज़ उठाते रहेंगे, फिलहाल के लिए हमारी ये मांग पूरी हुई है। तो नवंबर थर्टीएथ 1925 को इसे विड्रॉ कर लिया गया था। अब ये क्वेश्चन करो, अब कर लोगे, ठीक है। पहली बात, सॉल्ट सत्याग्रह से आप देख सकते हो कि कोई लेना देना है ही नहीं, ये टेम्पल एंट्री मूवमेंट से इसका ज़्यादा लेना देना है। पहली स्टेटमेंट गलत। T K Madhavan, K Kelappan, K P Kesava, they were the pioneers not prisoners. वो मनोज कुमार वाला काम ना करना कि टूरिज्म को टेररिज्म समझ लो, ठीक है। तो pioneers of Vaikom Satyagraha, this is true, and Satyagraha was officially withdrawn on thirtieth November 1925, this is again true. दो स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं, बी हमारा सही आंसर है। आगे चलते हैं। बिहू डांस यार बहुत ज़्यादा न्यूज़ में आता रहा है, ठीक है। जो गमोचा कराया था ना पिछले लेक्चर में, पर देख लेना वो art and culture का लेक्चर फोर ना, प्लीज़ देख लेना। तो उस कॉन्टेक्स्ट में भी बिहू डांस को हमने देखा था, तो यहाँ पर फिर से बिहू डांस को देखना पड़ेगा हमें, रीज़न मैं अभी बता दूंगा। तीन स्टेटमेंट्स हैं, ठीक है। तो ये कह रहे हैं कि recently Bhogali Bihu dance performance at Sarusajai Stadium in Guwahati made the world record of being the largest Bihu dance performance in the world with more than 11,000 dancers performing this dance. We don't know कि ट्रू होगा कि नहीं होगा। सेकंड कह रहा है Bihu dance is mainly performed by women dance performers. जिन्होंने गमोचा वाला कवर किया ना उनको पता होगा ये फेंक रहा है एकदम, ठीक है, कि वो गमोचा ना ऐसे सिर पर सेक्रेटली ऐसे बांध कर लड़के भी डांस करते हैं, तो सिर्फ महिलाओं का डांस नहीं है, ठीक है। अच्छा नहीं, बिहू डांस ना ऐसे ऐसे नहीं होता, बिहू डांस ऐसे ऐसे कुछ होता है, ठीक है, पीछे करके ऐसे ऐसे करके होता है, मैं अभी बताऊंगा, ठीक है। This is this this is not, मतलब ऐसे नहीं कर रहा मैं, it's important you know it, ठीक है, अभी पता लग जाएगा क्यों, ठीक है। तो सेकंड स्टेटमेंट तो गलत है। थर्ड कह रहा है drums, horn pipes, flutes are some common instruments use during Bihu dance, ठीक है। तो कौन से म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स यूज हो जाते हैं यार, ये भी ना यूपीएससी ने पूछ रखा है। I think संकीर्तन के ऊपर ना 2017 में क्वेश्चन आया था, तो वहां पर सिंबल्स एंड अदर थिंग्स, मतलब वो क्वेश्चन आया था। तो इंस्ट्रूमेंट्स भी एक डांस में या म्यूजिक में कौन से यूज होते हैं पता होना चाहिए। This is true basically, second and third true है, और नहीं सेकंड फॉल्स है, थर्ड ट्रू है, फर्स्ट भी ट्रू है, तो दो स्टेटमेंट यहाँ पर भी करेक्ट है। अब इस न्यूज़ को देखते हैं, उसके बाद आंसर आप खुद बताना एक बार, ठीक है। तो Times of India my favourite newspaper, उसमें ये बेसिकली <coughs> कवर हुआ था, and Indian Express my second favourite newspaper, उसमें भी ये मुद्दे को कवर किया गया था, न्यूज़ में बहुत था। इसमें ऐसा था कि बिहू डांस ने रिसेंटली असम में मौजूद सरुसजाई स्टेडियम जो कि गुवाहाटी में है, उसमें दो वर्ल्ड रिकॉर्ड्स क्रिएट किए थे। तो Guinness book of world record में इनका नाम आया। अब पहले मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ, सरुसजाई स्टेडियम कौन सा स्टेडियम है? Cricket. Is it true if I say it's cricket stadium, क्या ये ट्रू होगा? फॉल्स होगा, ठीक है। ये स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स है actually, it's not just for cricket, it's for athletic events as well, ठीक है। तो मल्टीपल स्पोर्ट्स यहाँ पर खेली जा सकती हैं, ठीक है। कमिंग है, रिकॉर्ड ये बनाया कि this was the largest Bihu dance performance all over the world and it was the largest performance by folk musicians, ठीक है। जो लोकल फोक ट्रेडिशन के जो म्यूजिशियंस हैं उनकी सबसे बड़ी परफॉर्मेंस बनी, क्योंकि यहाँ पर लगभग 11,000 से ज़्यादा बिहू डांस परफॉर्मर्स ने अपनी परफॉर्मेंस दी। ग्यारह हज़ार तीन सौ चार डांसर्स कहा जा रहा है, कुछ सोर्सेज में ये नंबर थोड़ा सा आगे पीछे हो रखा है, तो 11,000 प्लस ये याद रखना, ठीक है। अब इसमें बिहू डांस के बारे में मैं आपको बता दूं कि Bihu dance basically harvest season का डांस होता है और असम में weather pattern and cropping cycle कुछ ऐसा होता है कि एक साल में तीन बार आप फसलों को बीज कर उनकी कल्टीवेशन कर सकते हो, ठीक है। तो तीन तरह के बिहू डांस हैं। पहला है रोंगाली, इसको बोहाग बिहू भी कहा जाता है, ठीक है। अप्रैल के मंथ में जो पंजाब में क्या होता है, बैसाखी, ठीक है, बैसाखी के साथ ये कोइंसाइड करती है। उसके बाद अक्टूबर के महीने में जब आई थिंक गन्ने की, हाँ गन्ने, गन्ना नॉर्थ इंडिया में, यस, गन्ने की वाडी होती है, ठीक है, वाडी मतलब हार्वेस्ट, ठीक है, तो कोंगाली और कटी बिहू कहते हैं इसको। और जनवरी में भोगाली या माघ बिहू इसको कहा जाता है, ठीक है। तीन तरह के बिहू डांस हैं। ये वर्ल्ड रिकॉर्ड जो बना, this is associated with Bohag Bihu, ठीक है। बोहाग बिहू जो है ये असम के न्यू ईयर के साथ भी कोइंसाइड करता है, ये स्प्रिंग फेस्टिवल भी है and it also marks the first day of Hindu solar calendar, ठीक है। ये तीनों चीजें, ये इंपॉर्टेंट फैक्चुअल इंफॉर्मेशन है, इसको याद कर लेना, ठीक है। अब जब हमने डांस को कवर करना है ना, तो सबसे पहली चीज जो हमें पता होनी चाहिए, ठीक है, वो क्या है कि ये डांस ग्रुप डांस है कि सोलो डांस है। तो इसलिए ना फोटो लगा दी मैंने यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे क्लियरली आप देख सकते हो कि it's a group dance. And वैसे भी यार ये वर्ल्ड रिकॉर्ड काय को बन, कैसे बन पाता अगर सोलो डांस होता तो, ठीक है। लार्जेस्ट डांस परफॉर्मेंस थी तो सोलो डांस हो ही नहीं सकता, ठीक है। तो महिलाएं और पुरुष दोनों एक साथ डांस करते हैं and it is a group dance, right. इसमें क्या है कि इसमें ना फास्ट हैंड मूवमेंट्स होती हैं, फुटस्टेप्स ब्रिक हो, ब्रिस्क फुटस्टेप्स होते हैं, तो ना मतलब हल्के से झटके, हल्का हल्का झटका देके ये डांस परफॉर्मेंस होती है, ठीक है। तो वो डांस के features which distinguish them from other local folk dances वो भी पता होना चाहिए। तो असम में ना ये चीज़ है, और नॉर्थ ईस्ट के काफ़ी सारे डांसेस में ना एक्चुअली थोड़ी ब्रिस्क मूवमेंट होती है, असम के डांस में ज़्यादा प्रोमिनेंट रहती है, बिहू डांस में इट्स क्वाइट प्रोमिनेंट, ठीक है। तो ऐसे करके ये, ठीक है, ये ये इस तरह की मूवमेंट्स यहाँ पर रहती है। एनीवन फ्रॉम असम, ठीक है, अगर मुझसे डांस इसमें कुछ गलती हो रही हो दिल से माफ़ी, क्योंकि आजकल यार माहौल ऐसा बहुत ही छोटी छोटी चीज़ों को लेकर ना लोग सेंसिटिव हो जाते हैं। ये सिर्फ आपको बता रहा हूँ, बिहू डांस की वीडियो मैंने देखी थी, आप भी देख सकते हैं, तो उसमें एक्चुअली ऐसी ऐसी और ये ये चीज़, ठीक है, ये डांस हो रहा था, राइट। कॉस्ट्यूम की अगर बात करूं तो यहाँ पर महिलाएं जो है यहीं पर जो ट्रेडिशनली इनकी मूगा सिल्क की साड़ियाँ होती हैं उनको पहनती हैं, एक ट्रेडिशनल पैट, ठीक है, या मूगा सिल्क की साड़ी या कॉटन मेखेला चादर, ठीक है, कॉटन मेखेला चादर, ये इन्होंने ओढ़ी होती है, ठीक है। तो इनका बेसिकली टू पीस अटायर होता है, तो मोगा सिल्क की साड़ी इसके साथ एसोसिएटेड है। लड़के जो हैं वो धोती कुर्ता पहनते हैं और साथ में सिर के ऊपर गमोचा इसको बांध के रखा जाता है, ठीक है। जो बंगाल का और असम के गमोचास एंड गमचास, इनमें जो डिफरेंस है इसको पढ़ लेना, लेक्चर फोर में इसको बड़े अच्छे से कवर किया हुआ है, ठीक है। म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स की बात करें तो इसमें ड्रम्स का इस्तेमाल करता है, जो आप यहाँ पर देख भी सकते हैं, यहाँ पर ड्रम्स ऊपर मेरे इन्होंने पकड़े हुए हैं, राइट। एंड इसी के साथ साथ हॉर्न पाइप फ्लूट्स को भी इस्तेमाल किया जाता है। और जो डांस की मूवमेंट्स हैं, जो सबसे ज़्यादा डिस्टिंग्विशिंग मूवमेंट है ना वो यहाँ पर आप वीडियो में देख सकते हैं कि महिलाएं अपने हिप्स के ऊपर हाथ बिल्कुल इस तरह से, जैसे हम यहाँ देख सकते हैं इस तरह से रखा जाता है और इन्वर्टेड ट्रायंगल बनाया जाता है, ठीक है। और वही यहाँ पर फिर ऐसे करके, ठीक है, जैसे यहाँ पर महिलाएं कर रही हैं, ये डांस की एक सबसे यूनिक मूवमेंट है, ठीक है। इसको देखकर पता लग जाता है कि ये बिहू डांस हो रहा है, राइट। तो अब क्वेश्चन करते हैं। पहली स्टेटमेंट अब आपको पता लग गया ये करेक्ट स्टेटमेंट है। सेकंड स्टेटमेंट पता लग गया कि भाई अगर फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है तो सेकंड स्टेट, अच्छा नहीं सोलो नहीं लिखा हुआ, ठीक है, सेकंड स्टेटमेंट फॉल्स है, पुरुष भी करते हैं, थर्ड स्टेटमेंट ट्रू है, ठीक है। तो first and third is correct. Answer हमारा, wait wait wait, okay, recently Bhogali Bihu, wait इसमें भोगाली के साथ, हाँ देखो फर्स्ट स्टेटमेंट जो है ना वो गलत हो गई है, बड़े ध्यान से, ठीक है, ये मैं आपको एक क्लैरिटी देता हूँ। देखो जो रिकॉर्ड बना है ना वो बोहाग बिहू का रिकॉर्ड बना है, ठीक है, ये ध्यान रखना यार। ये क्वेश्चन मैंने बना, मैंने देखो मैंने बनाया, मैं ही फंस गया इसमें। तीन तरह के डांस हैं बिहू के, ठीक है, तो उसमें बोहाग बिहू के साथ ही एसोसिएटेड है, ठीक है। तो इसमें ये भी आपको एक तरीके से पता रहे कि किस मंथ में कौन सा बिहू डांस एसोसिएटेड है। रोंगाली बोहाग अप्रैल, कोंगाली कट्टी अक्टूबर, भोगाली माघ जनवरी, ठीक है, तो ये याद रखना, ठीक है। तो पहली स्टेटमेंट इस वजह से गलत हो जाती है क्योंकि बोहाग बिहू के साथ एसोसिएटेड है, भोगाली के साथ नहीं, वो जनवरी में होता है, ये अप्रैल वाला था, ठीक है। तो फर्स्ट गलत है, सेकंड भी गलत है, सिर्फ थर्ड स्टेटमेंट करेक्ट है, इसका ध्यान रखना, ठीक है। अगली न्यूज पर चलते हैं, कोंडा रेड्डी ट्राइब्स, ठीक है। तो कोंडा रेड्डी ट्राइब्स ऐसा है कि आंध्र प्रदेश रीजन, ठीक है, तेलंगाना आंध्र प्रदेश रीजन के पास ये मिलते हैं। तो वहां पर गोदाव, इनका ना <coughs> पोलावरम इरिगेशन प्रोजेक्ट को बेसिकली उसके चलते इनकी रिहैबिलिटेशन और रीसेटलमेंट का एक प्लान चला है। और जहां पर इनको रीसेटल किया गया ना, वहां पर गोदावरी नदी जो कि इनकी आजीविका की तरह एक्ट करती है, इनकी लाइफलाइन की तरह एक्ट करती है, वहां पर उसका फ्लो नहीं आ रहा, तो इस वजह से परेशान है काफी, ठीक है। अब देखो मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या पूरा मुद्दा है उसके लिए हमें थोड़ा डेप्थ में जाना पड़ेगा, क्योंकि हम यहाँ पर प्रीलिम्स के ऊपर फोकस कर रहे हैं। So that is why it's important for us कि हम प्री से रिलेटेड फैक्ट्स के ऊपर फोकस करें। तो कोंडा रेड्डी ट्राइब्स के बारे में हम कुछ चीजें पढ़ते हैं। आंध्र प्रदेश तेलंगाना के सबसे बैकवर्ड ट्राइबल ग्रुप्स माने जाते हैं, पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स, यानी कि पीवीटीजी की कैटेगरी में ये फॉल होते हैं। गोदावरी नदी के दोनों बैंक्स के ऊपर मिल जाते हैं, ईस्ट एंड वेस्ट। और खमाम जो कि तेलंगाना का एक खमाम फॉरेस्टेड एरिया है, और श्रीकाकुलम ये आंध्र प्रदेश में है, यहाँ पर इनके दो प्रोमिनेंट हॉटस्पॉट्स हैं। शिफ्टिंग कल्टीवेशन के ऊपर हिस्टोरिकली डिपेंडेंट रहे हैं, लेकिन रिसेंटली बहुत से इनमें से कई सारे ट्राइबल्स ने सेटल्ड एग्रीकल्चर और हॉर्टिकल्चर को भी फॉलो करना स्टार्ट कर दिया है। मदर टंग इनकी तेलुगु है, ये याद रखना, ऐसा नहीं है कि जैसे बाहुबली में वो दिखाया था एंगा स्टिंग को, इस तरह की भाषा इनकी कुछ नहीं है, तेलुगु बोलते हैं, ठीक है। एंड तेलुगु एट्थ शेड्यूल की भी लैंग्वेज है, ठीक है। तो तेलुगु बोलते हैं बट वहां पर ना इनका एक्सेंट थोड़ा यूनिक है, ठीक है। This is something that you should know. Telugu बोलते हैं बट एक्सेंट यूनिक है and they are known for their eco friendly practices, ठीक है, कि घर की जो चीजें हैं ये नेचुरल मटेरियल से बनाते हैं और बहुत ही पीसफुली कुदरत और अपनी सस्टेनेंस से कर सकते हैं, ठीक है। North east, north east India as well as these tribal people, इनको ना कुदरत के साथ एक तालमेल बनाकर रहना आता है। ये हम लोग हैं अर्बन एरियाज में जो रहते हैं ना, हम लोगों ने बड़ा अपनी ना इच्छाओं की पूर्ति के लिए, हमारी इच्छाएं कभी ख़त्म नहीं हो सकती, और उसकी पूर्ति के लिए लगे पड़े हैं अनसस्टेनेबल डेवलपमेंट करने, ठीक है। तो थोड़ा सा इनसे सीखने की एक्चुअली ज़रूरत है। एंड सही बात बताऊँ, अच्छी बात क्या है, we are actually trying to learn as well, ठीक है। Traditional knowledge, organic farming etcetera, ये सारी चीज़ें जो प्रचलित हो रही है ना, कहीं ना कहीं हमें शायद थोड़ा बेहतरी की तरफ लेके जाएँ। क्वेश्चन कुछ ऐसा आ सकता है, पहली statement, they are particularly vulnerable vulnerable tribal groups of Lakshadweep island, ठीक है। तो क्योंकि लक्षद्वीप बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहा तो आपको कंफ्यूज करने के लिए ऐसी स्टेटमेंट बनाई जा सकती है, इट इज फॉल्स। सेकंड कह रहे हैं कि their mother tongue is mother tongue is Telugu, this is true. And third कह रहे हैं they are solely dependent on shifting agriculture to survive, this is false. Horticulture और सेटल्ड एग्रीकल्चर भी कर लेते हैं, ठीक है। तो एक ही स्टेटमेंट करेक्ट है, दैट इज सिर्फ द सेकंड स्टेटमेंट, तो आंसर हमारा ऑप्शन ए बनेगा। एक और चीज़ कर लेते हैं, कठुआ में ना <clears throat> मिनिएचर पेंटिंग का एक कैटेगरी है, उसको बशोली पेंटिंग कहते हैं। आप में से जिन्होंने एसआईपी को ज्वाइन किया था या जिन्होंने कहीं से भी अपने प्रीलिम्स की कंसोलिडेशन कर लिया, तो बशोली पेंटिंग आप पढ़ते हो, ये मिनिएचर पेंटिंग्स में कंसिडर की जाती हैं। और जम्मू कश्मीर बेसिकली वहाँ पर ना डिस्ट्रिक्ट कठुआ करके है, ठीक है, जब स्टेट होता था कठुआ वहाँ पर रहता था, तो उनकी बशोली पेंटिंग को जीआई टैग मिला है। इसकी सिग्निफिकेंस ये रहती है कि देखो ये पेंटिंग्स जो है ना, ये पेंटिंग्स ऐसी हैं कि आप अगर ब्रिटेन के कुछ सेवन स्टार होटल्स में जाएंगे वहाँ पर भी इस तरह की पेंटिंग्स मिल जाएगी। एंड इवन हमारे <coughs> इंडिया में भी बहुत लग्जरी होटल्स भी बशोली पेंटिंग्स का इस्तेमाल करते हैं। कहीं ना कहीं ये हमें हमारी मिडीवल हिस्ट्री के बारे में याद दिलाती हैं एंड हमारा कल्चर भी रिफ्लेक्ट होता है। And these are really good to look at, ठीक है। इनका एस्थेटिक्स काफ़ी अच्छी इसमें यूज़ की जाती हैं, ठीक है। तो बशोली पेंटिंग्स जो हैं जो कठुआ में बनाई जाती हैं, they have certain unique characteristics, ठीक है। और हर चीज़ के आपको पता है डुप्लीकेट्स बन जाते हैं। उन डुप्लीकेट्स के बनने से जो इस रीजन के लोग बशोली पेंटिंग्स बना रहे हैं वो कहीं ना कहीं एक उनको डिसएडवांटेज मिल जाती है। तो इसलिए इंटेलेक्चुअली इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट ये बना दिया जीआई टैग की वजह से, ठीक है। तो ये जो गुड्स हैं, यानी कि इस केस में Basholi painting originating from Kathua, इसको एक स्पेसिफिक डिस्टिंक्शन मिल गई है for its nature, quality and characteristics linked with Kathua, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि ये इवन जो ब्रिटेन में मान लो किसी सेवन स्टार लग्जरी होटल को बशोली पेंटिंग चाहिए तो वो देखेगा कि अच्छा जीआई टैग है या नहीं, oh no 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 no, I want credible credible Basholi painting from Kathua, ठीक है। तो वो फिर जीआई टैग देखेगा हाँ आने दे, डेढ़ डेढ़ नहीं दस हज़ार, ठीक है, बहुत ज़्यादा नहीं, दस हज़ार पाउंड ले ले, ये पेंटिंग दे दे, ठीक है। तो वहाँ पर लोकल्स को इससे काफ़ी फायदा हो सकता है, राइट। तो बशोली पेंटिंग्स को एक बार अपने स्टैटिक से भी याद कर लेना, मिनिएचर पेंटिंग्स को रिवाइज कर लेना, ठीक है। आज के लिए इतना करते हैं, अगले लेक्चर के साथ मैं फिर आऊंगा, ठीक है। I want to cover some more art and culture current affairs with you guys and let me tell you, जो करंट अफेयर का क्रैश कोर्स है, क्लियरली दोस्तों जब आप पे कर रहे हैं किसी सर्विस के लिए, obviously you are going to get much more in that service, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि ये फ्री है तो इसमें बिल्कुल ही कुछ नहीं करेंगे। इस सेशन से भी आपने देख लिया कि काफ़ी कुछ आप गेन कर रहे हैं, बट हाँ much more will be gained in the paid classes, right. आज के लिए इतना ही। किसी भी studyiq के कोर्स या आपने बुक परचेज करनी है उसके लिए CSLIVE का कोड का इस्तेमाल आप कर सकते हैं हाईएस्ट डिस्काउंट के लिए। टेलीग्राम के ऊपर CSLIVE ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। पर्सनल मैसेज करना है तो टेलीग्राम पर at the rate H E double L double O C H A N D A N यहाँ पर मुझे मैसेज कर सकते हैं और मैं आपसे बहुत जल्द क्लासेस में मिलूंगा of current affairs crash course and P2I as well, जो 21 मार्च को स्टार्ट हो रहा है, दिस लॉन्ग टर्म बैच, ठीक है। So that's all and see you soon.
studyiq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।